नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एशिया कप 2022 में खेलने वाले सभी खिलाड़ियों के जाति के बारे में बताएंगे। दोस्तों, आप लोगों में से बहुत से लोग कमेंट किए थे कि भाई एशिया कप 2022 में जितने भी खिलाड़ी खेल रहे हैं उनकी जातियां क्या है, उनके बारे में बताओ। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एशिया कप 2022 में जितने भी खिलाड़ी खेलेंगे उनकी जाति के बारे में आपको बताएंगे। तो जैसे कि बहुत से लोग पूछ रहे थे कि kl rahul की जाति क्या है, virat kohli की जाति क्या है और सूर्य कुमार यादव की जाति क्या है, ऋषभ पंत की जाति क्या है, हार्दिक पांड्या की जाति क्या है। तो ऐसे बहुत से लोग थे जो पूछ रहे थे। तो आज की इस वीडियो में हम एशिया कप 2022 में जितने भी खिलाड़ी खेलेंगे, वैसे पर 18 खिलाड़ी खेलेंगे, तो 18 खिलाड़ी के नाम हम आपको बताएंगे कि वो किस जाति के हैं। तो चलिए बिना वीडियो को देरी किए हुए वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे भारतीय टीम के कप्तान संभाल रहे रोहित शर्मा की। तो रोहित शर्मा जो हैं भारतीय टीम के इस समय कप्तान बनाएंगे एशिया कप 2022 के लिए और ये बहुत ही खतरनाक फॉर्म में है, अपने बहुत अच्छा खेलते हैं और इन्होंने कई बड़े बड़े रिकॉर्ड बनाए हैं। अगर इनके जाति की बात करें तो ये ब्राह्मण जाति के हैं। जी हाँ दोस्तों, रोहित शर्मा ब्राह्मण जाति के हैं और इनका जन्म नागपुर में हुआ था। तो चलिए अब नेक्स्ट खिलाड़ी की बात करते हैं। नेक्स्ट खिलाड़ी हैं kl rahul, जो कि एशिया कप 2022 के लिए भारतीय टीम के वाइस कप्तान बनाए गए हैं और ये रोहित शर्मा के साथ ओपनिंग करने के लिए आते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये बहुत ही खतरनाक बल्लेबाज हैं और भारतीय टीम को कई बड़े बड़े मैच भी इन्होंने जितवाए हैं। तो अगर से kl rahul के जाति की बात करें तो kl rahul Lingayat जाति से बिलोंग करते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों ने इनकी जाति का नाम बहुत ही कम सुना होगा। kl rahul Lingayat जाति से बिलोंग करते हैं, यानी कि इनकी जाति लिंगायत है, जो कि इंडिया में बहुत ही कम सुनने और देखने को मिलती है। दोस्तों, नेक्स्ट खिलाड़ी की बात करें तो नेक्स्ट खिलाड़ी है विराट कोहली। विराट कोहली भारत के पूर्व कप्तान हैं और इन्हें भारत का रन मशीन भी कहा जाता है, क्योंकि विराट कोहली बहुत ही तेज रन बनाते हैं। और अगर विराट कोहली के जाति की बात करें तो विराट कोहली खत्री जाति से बिलोंग करते हैं, जो कि एक पंजाबी हैं। जी हाँ दोस्तों, विराट कोहली एक पंजाबी है और इनकी जाति जो है वह है खत्री। दोस्तों, भारत के लिए जो नंबर 4 पर एशिया कप 2022 में खेलते हुए आपको नजर आएंगे वो है सूर्य कुमार। जी हाँ दोस्तों, सूर्य कुमार भारतीय टीम का एक उभरता हुआ चेहरा है और आप देख सकते हैं इनको, और देखने में भी काफ़ी हैंडसम लगते हैं, तो उतने ही खतरनाक ये खेलते भी हैं। और सूर्य कुमार यादव की अगर से जाति की बात करें तो दोस्तों ये यादव जाति से बिलोंग करते हैं। जी हाँ दोस्तों, यादव जाति इंडिया में आपको बहुत ही ज़्यादा सुनने और देखने को मिलेगी, तो इनकी जो जाति है वो है यादव जाति। दोस्तों, एशिया कप 2022 में जिस खिलाड़ी को नंबर 5 के लिए चुना गया है वो है ऋषभ पंत। जी हाँ दोस्तों, ऋषभ पंत को भारतीय टीम में एशिया कप 2022 के लिए विकेट कीपर के तौर पर चुना गया है।
भारतीय टीम में वैसे पर 2 विकेट कीपर को चुना गया है, जिसमें से ऋषभ पंत ही विकेट कीपिंग करेंगे और उसके बाद कौन सा खिलाड़ी करेगा तो उसके बारे में अभी हम फुल डिटेल में आपको आगे वीडियो में बताएंगे। दोस्तों अगर से ऋषभ पंत की जाति की बात करें तो ऋषभ पंत भी ब्राह्मण जाति के हैं। जी हाँ दोस्तों, ऋषभ पंत ब्राह्मण जाति के हैं। दोस्तों एशिया कप 2022 के लिए भारतीय टीम ने जिस खिलाड़ी को चुना है वो है दीपक हुड्डा। दीपक हुड्डा छठवें नंबर पर खेलते हुए आपको नजर आ सकते हैं दोस्तों। और अगर से दीपक हुड्डा की जाति की बात करें तो दीपक हुड्डा जाट जाति से संबंध रखते हैं। जी हाँ दोस्तों, दीपक हुड्डा जाट जाति के हैं। दोस्तों एशिया कप 2022 में 7वें नंबर पर जो खिलाड़ी खेलता हुआ दिख सकता है वो है दिनेश कार्तिक। दोस्तों अगर ऋषभ पंत को चोट लग जाती है या फिर ऋषभ पंत चोटिल हो जाते हैं तो उनकी जगह पर विकेट कीपिंग यही करेंगे दिनेश कार्तिक। तो दिनेश कार्तिक की अगर से जाति की बात करें तो दिनेश कार्तिक भी ब्राह्मण जाति की है। जी हाँ दोस्तों, दिनेश कार्तिक ब्राह्मण जाति की हैं। दोस्तों भारतीय टीम ने जिस एशिया कप 2022 के लिए जिस खिलाड़ी को चुना है 8वें नंबर के लिए वो है हार्दिक पांड्या। जी हाँ दोस्तों, हार्दिक पांड्या भारतीय टीम के सबसे बेहतरीन युवा बल्लेबाजों में से एक हैं। हार्दिक पांड्या की बल्लेबाजी, कमाल की फील्डिंग और इनकी बॉलिंग तो आप देखे ही होंगे। हार्दिक पांड्या 2022 के एशिया कप में तहलका मचा सकते हैं, इसलिए भारतीय टीम ने इनको एशिया कप 2022 के लिए चुना है। दोस्तों वैसे पर आप कमेंट करके बताइए कि हार्दिक पांड्या अपना जलवा बिखेर पाएंगे या नहीं 2022 की एशिया कप में। अगर से बिखेरेंगे तो दोस्तों इस वीडियो को दिल से एक लाइक करो। दोस्तों अगर से हार्दिक पांड्या की जाति की बात करें तो इनके नाम से ही पता चल रहा है कि हार्दिक पांड्या यानी कि ये पांडे हैं। तो दोस्तों हार्दिक पांड्या भी ब्राह्मण जाति से संबंधित रखते हैं, यानी कि ये ब्राह्मण जाति की हैं। दोस्तों भारतीय टीम के अगले खिलाड़ी की बात करें तो अगले खिलाड़ी हैं रविंद्र जडेजा। दोस्तों रविंद्र जडेजा भारतीय टीम के एक बेहतरीन ऑलराउंडर हैं। अगर से रविंद्र जडेजा की जाति की बात करें तो रविंद्र जडेजा राजपूत जाति के हैं। जी हाँ दोस्तों, रविंद्र जडेजा की जाति राजपूत है। दोस्तों एशिया कप 2022 के लिए भारत के जो अगले खिलाड़ी है वो है युजवेंद्र चहल। जी हाँ दोस्तों, युजवेंद्र चहल भारतीय टीम के एक बेहतरीन गेंदबाज हैं। अगर युजवेंद्र चहल की जाति की बात करें तो दोस्तों युजवेंद्र चहल जाट जाति के हैं। जी हाँ दोस्तों, युजवेंद्र चहल जाट जाति के हैं। दोस्तों एशिया कप 2022 के जो अगले खिलाड़ी हैं वो है रविंद्रचंद्रन अश्विन। जी हाँ दोस्तों, रविंद्रचंद्रन अश्विन भारतीय टीम के एक बेहतरीन गेंदबाज हैं। अगर से रविचंद्र अश्विन की मतलब जाति की बात करें तो ये ब्राह्मण जाति की हैं। जी हाँ दोस्तों, रविंद्रचंद्र अश्विन ब्राह्मण जाति की हैं। दोस्तों भारतीय टीम ने एशिया कप 2022 के लिए जिस बॉलर को चुना है वो अगले बॉलर हैं अर्शदीप सिंह। जी हाँ दोस्तों, अर्शदीप सिंह भारतीय टीम के उभरते हुए गेंदबाज हैं और ये बहुत ही शानदार गेंदबाजी करते हैं।
दोस्तों अगर से अर्शदीप सिंह की जाति की बात करें तो ये भी जाट जाति से संबंध रखते हैं। दोस्तों भारतीय टीम ने एशिया कप 2022 के लिए कुछ बैकअप खिलाड़ियों को चुना है। अगर से किसी भी खिलाड़ी को मतलब खेलते वक्त चोट लग गई तो उनकी जगह पर कौन सा खिलाड़ी खेलेगा, उनके जगह पर इसलिए बैकअप खिलाड़ी को भी चुना गया है। तो दोस्तों बैकअप खिलाड़ियों की लिस्ट में जो जिस खिलाड़ी का नाम है वो है श्रेयस अय्यर। जी हाँ दोस्तों, श्रेयस अय्यर भारतीय टीम के एक बेहतरीन बल्लेबाज हैं। अगर से किसी भी बल्लेबाज को चोट लग जाती है तो उनकी जगह पर श्रेयस अय्यर उनका जगह थाम लेंगे। दोस्तों अगर से श्रेयस अय्यर के बल्लेबाजी की बात करें तो ये बहुत ही खतरनाक बल्लेबाजी करते हैं और काफ़ी अच्छे अच्छे चौके छक्के भी लगाते हैं, काफ़ी अच्छे बाउंड्रीज लगाते हैं। दोस्तों अगर से श्रेयस अय्यर की जाति की बात करें तो ये ब्राह्मण जाति के हैं। जी दोस्तों एशिया कप 2022 के अगले बैकअप खिलाड़ी की बात करें तो वो हैं अक्षर पटेल। जी हाँ दोस्तों, अक्षर पटेल भारतीय टीम के एक बेहतरीन ऑलराउंडर हैं। ये बहुत ही खतरनाक गेंदबाजी भी करते हैं, बल्लेबाजी भी करते हैं, यानी कि भारतीय टीम के लिए वो सब कुछ कर सकते हैं। अगर से हार्दिक पांड्या या फिर रविंद्र जडेजा किसी में से एक को चोट लग जाती है या किसी कारण से वो बाहर हो जाते हैं तो उनके जगह पर अक्षर पटेल ही खेलेंगे। दोस्तों अगर से अक्षर पटेल की जाति की बात करें तो ये कुनबी जाति की हैं, यानी कि अक्षर पटेल यानी कि पटेल कुनबी जाति में आते हैं। कुछ जगह कुनबी कहते हैं तो कुछ जगह कुर्मी कहते हैं, यानी कि अक्षर पटेल कुर्मी जाति के हैं। दोस्तों भारतीय टीम ने जिस अगले खिलाड़ी को बैकअप खिलाड़ियों के तौर पर चुना है वो है दीपक चाहर। जी हाँ दोस्तों, दीपक चाहर को तो पहले से ही आप लोग जानते होंगे क्योंकि ये आईपीएल में और इंडियन टीम में बहुत ही बेहतरीन प्रदर्शन करते हैं। दोस्तों अगर से किसी भी खिलाड़ी को चोट लग जाती है या फिर कोई भी गेंदबाज बाहर हो जाता है तो उनके जगह पर दीपक चाहर ही खेलेंगे। दोस्तों अगर से दीपक चाहर के जाति की बात करें तो ये जाट जाति के हैं। जी हाँ दोस्तों, दीपक चाहर जाट जाति के हैं। तो दोस्तों ये थी आज की कुछ इन्फॉर्मेशन। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, साथ ही चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।